अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my channel, मैं रुबीना और आज मैं आप लोगों के साथ Detox diet शेयर कर रही हूँ, जो कि कमेंट आया था, मुझसे पूछ रहे थे सब कि जैसे न्यू ईयर है, सबने बहुत चीट उट करा होगा, तो मैंने सोचा सबने करा होगा। एक कमेंट था ऐसा कि न्यू ईयर के लिए Detox diet शेयर करें, क्योंकि हमने पिज़्ज़ा उज़्ज़ा बहुत खाया है तो तो उसको डिटॉक्स कर लें, तो इसलिए मैंने सोचा न्यू ईयर में सबने करा होगा चीट, तो इसके लिए बहुत अच्छा सा Detox diet आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। अगर इसको अच्छे से फॉलो करोगे तो आपका जो भी आपने जंक खाया है वो जैसे साफ़ हो जाएगा। तो आप इसको कर सकते हो फॉलो, एक दिन में एक किलो आराम से कम कर ले लोगे। बाकी जैसे डेली का ही नहीं है, पहले ही मैं बता दे रही हूँ कि डेली करोगे तो एक एक किलो कम नहीं होगा, जो कि जैसे हम ज़्यादा खा लेते हैं, कभी भी कुछ भी होता है, शादी होती है, अभी न्यू ईयर में सबने खूब खाया पिया है, पार्टियाँ करी है, तो उसकी वजह से क्या होता है, जैसे एक्स्ट्रा वेट अचानक से वाटर वेट होता है, जो भी जंग होता है बॉडी में जैसे इकट्ठा हो जाता है। तो दूसरे दिन क्या करो, आप इसको डिटॉक्स कर डाइट लेके आप उसको जैसे क्लीन कर सकते हो। तो वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो सुबह आप मॉर्निंग ड्रिंक में मैंने शेयर कर रखा है बहुत सारी ड्रिंक, डिटॉक्स ड्रिंक, उसमें से कुछ भी ले सकते हो, बाकी ये भी ले सकते हो। दो चम्मच एप्पल साइडर विनेगर, इसमें आधा नींबू गर्म पानी में ये ले सकते हो। बाकी नाश्ते में भी आप हल्का फुल्का रखो, एक दिन का डिटॉक्स है तो आप थोड़ा सा जैसे कम कैलोरी फूड लो और, और ऐसा खाओ कि एनर्जी भी आपको मिले, तो एक बहुत ही अच्छा है। क्योंकि आप अगर चाहो तो ना, तो इस एक दिन में आप नमक नहीं लोगे ना, तो उससे भी आपका बहुत अच्छे से बॉडी आपकी डिटॉक्स होती है। तो मैं अक्सर डिटॉक्स करती हूँ तो नमक नहीं लेती हूँ, या तो फिर नाश्ते में ले लेती हूँ। तो ये आप अंडे के साथ चाय ले सकते हो, सर्दियाँ चाय सबको चाहिए होती है, तो इसलिए मैंने दिखाया कि चाय ले सकते हो, लेकिन अगर चाय के बिना रह सकते हो तो इसकी जगह पे आप ग्रीन टी ले सकते हो, उस बहुत ज़्यादा सही रहेगा वो। बाकी जो नहीं रह सकता वो आधी कप बगैर चीनी के चाय ले सकता है। एक दिन आप चीनी नमक कुछ ना खाओ तो आपका बहुत अच्छे से डिटॉक्स होगा। बाकी ये रेसिपी पहले की है तो मैंने आप लोगों के साथ दिखा दी है कि फटाफट दिखा दूं कि आप इस तरीके से ऑमलेट बना के ढेर सारे सब्जियों के साथ उसको हैवी बना के ले सकते हो। बाकी अंडे तीन चार अंडे ले सकते हो, उसमें से जर्दी आप निकाल दो। जैसे तीन अंडे मैंने लिए हैं तो दो की जर्दी निकाल दी है, एक जर्दी के साथ है। और ये तो पहले की वीडियो इसलिए मैंने नमक दिखाया है, लेकिन अगर आपका हो सके आप नमक जैसे छोड़ सकते हो एक दिन के लिए तो नमक मत डालो इसमें। बाकी वैसे अंडे में सोडियम तो होता ही है, उतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा फील नहीं होगा, लेकिन फिर भी अगर नहीं चल रहा है तो थोड़ा सा इसमें पिंक सॉल्ट आप डाल लो और ब्लैक पेपर डाल दो। बाकी जो भी सब्जियां आपको डालनी है, शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर, जो भी आपके पास सब्जियां इसमें आप डाल दो, खूब हैवी सा बनाओ। इसमें पालक भी डाल सकते हो। वैसे मैंने पालक का ऑमलेट पालक के साथ भी बना रखा है, वो बहुत ज़्यादा हैवी भी होता है। सर्दियों में पालक बहुत अच्छी आती है और खानी भी चाहिए पालक, तो इसमें पालक भी डाल के आप बना सकते हो। कट करके इसमें डाल दो पालक वो भी, या तो फिर अलग से सौते करके इसमें डाल दो ऑमलेट में, उसको अच्छे से जैसे ऑमलेट बना के हैवी सा वो भी ले सकते हो। चाय के साथ लेना चाहो तो चाय के साथ ले सकते हो, थोड़ी सी चाय, लेकिन अगर ऐसे ले सकते हो तो ज़्यादा अच्छा है, ग्रीन टी साथ में ले लो।
बस इसको मैंने बहुत अच्छे से अगर फेंटेंगे ना, जब अगर अंडा आप बना रहे हो ना, ऑमलेट फ्लफ़ी आपको चाहिए तो उसको खूब ज़्यादा आप फेंटोगे ना तो बहुत ही अच्छा फ्लफ़ी सा बनेगा। थोड़ा सा तेल डाल देंगे, बहुत ही थोड़ा सा, और उसमें डाल के ढक के आप रख दो, फिर आपका खूब अच्छा सा फ्लफ़ी सा ऑमलेट बन के तैयार हो जाएगा। तो आप इसको ले सकते हो नाश्ते में। उसके बाद नाश्ते के बाद आप एक कप ग्रीन टी ले लो, कोई भी जैसे हर्बल टी या ग्रीन टी जो भी लेना चाहो ले लो। जैसे ये मैंने पहले दिखाया था कि ये वाली मैं ले रही हूँ, मैंने अमेज़ोन से मंगाई थी, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है ये, तो ये बहुत अच्छी है, आप ले सकते हो ये भी। बाकी आप कोई भी ग्रीन टी ले सकते हो, आपके पास जो भी है। थोड़ा सा जैसे इसमें सब चीज़ें हैं, इसमें ज़्यादा सब चीज़ें हैं, तो मिंट है, ऑरेंज पील है, तो ये सब बाकी घर पे भी बना के आप ये सब चीज़ें ले सकते हो। ट्राई करके मिंट जैसे ऑरेंज का पील रख सकते हो, ग्रीन टी में डाल के ले सकते हो। रोज़ पेटल जैसे घर पे ड्राई करके रख सकते हो, भी डाल के ले सकते हो। बाहर के लेते हैं तो थोड़ी महंगी पड़ती है। बस लंच में आप ग्रीन जूस ले लो, बहुत ही अच्छा डिटॉक्स जूस है, मैंने पहले भी शेयर कर रखा है। ये बहुत ही अच्छा ग्रीन, जैसे डिटॉक्स कर रहे हो तो आप इसको चाहो लंच में भी सकते हो। और ब्रेकफास्ट में जो लाइट खाना पसंद करता है तो वो उनके लिए ब्रेकफास्ट में बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जैसे ब्रेकफास्ट में मैं ये सब चीज़ें नहीं ले पाती, मुझे चाय के साथ कुछ अच्छा चाहिए होता है, अंडे ही मैं मुझे ज़्यादातर चाहिए होते हैं, तो इसलिए मैं, बहुत से लोग मेरे ही जैसे हैं, तो इसलिए मैं दिखा रही हूँ कि इसको आप लंच में ले सकते हो। और अगर आप जैसे ब्रेकफास्ट में ले सकते हो तो ब्रेकफास्ट में आप अंडा ले लो, बॉइल्ड एग ले लो या फिर ऑमलेट बना के ले लो, ऐसे भी कर सकते हो। बाकी इसमें देखिए पालक है और थोड़ी सी मैंने अदरक, इसमें अदरक है और खीरा है आधा, और आधा इसमें सेब है। अगर ग्रीन वाला एप्पल आता है तो वो भी आप ले सकते हो, बाकी नॉर्मल जो भी है आपके पास वो ले सकते हो। बस इसमें आधा नींबू डाल देंगे और थोड़ा सा इसमें भुना हुआ ज़ीरा और काली मिर्च का पाउडर थोड़ा सा डाल देंगे। नमक इसमें भी नहीं डालना है। सुबह अगर नाश्ते में आप थोड़ा सा नमक ले रहे हो तो पिंक सॉल्ट ले लो, बाकी आप इस दोनों टाइम मत लो, लंच में और डिनर में। बस इसको थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। हमारी स्मूदी जूस जो भी आप इसको बोलो अब तैयार है। तो आप इसको ले सकते हो कि इसमें ये टेस्ट भी अच्छा करता है, क्योंकि इसमें एप्पल है, फिर जैसे खीरा भी है, अलग से बहुत रिफ्रेशिंग सा टेस्ट होता है, तो आप इसको ले सकते हो, अच्छा है टेस्ट। तो आप इसको लंच में ले लो या फिर जो ऐसे कर सकता है ब्रेकफास्ट में, लंच में इसको अदल बदल के भी ले सकता है। फिर उसके बाद शाम की चाय के साथ आप ग्रीन टी के साथ आप ये शकरकंदी, जैसे सर्दियाँ सर्दियों में शकरकंदी अच्छी मिलती है, ले सकते हो, अच्छी होती है, इससे एनर्जी भी बहुत ज़्यादा मिलती है। जैसे हम डिटॉक्स करते हैं तो बॉडी थोड़ी सी वीक सी लगती है ना, तो एनर्जी शकरकंदी से बहुत ज़्यादा मिलती है, तो ले सकते हो। वरना आप या तो थोड़े से नट्स ले लो थोड़े से, या फिर मखाने ले लो, जो भी आपके पास है, जो भी ऑप्शन आपके पास, आप उसमें से कुछ भी ले सकते हो। शकरकंदी मिल रही है तो ये भी ले सकते हो ग्रीन टी के साथ थोड़ी सी। फिर उसके बाद डिनर की बारी आ जाती है। डिनर में आप कोई भी फ्रूट लेना चाहो, जैसे पपाया पाइनएप्पल ले सकते हो, या फिर सूप ले सकते हो बगैर नमक के, नमक ना डालो।
एक दिन के लिए तो चल ही जाएगा, उसके बाद आप तो नमक लेके सूप ले सकते हो। बाकी मैंने ये आप लोग के साथ इसकी रेसिपी शेयर कर रखी है, पाइनएप्पल रोस्टेड, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इसमें नमक की ज़रूरत भी नहीं लगती है कि नमक को जैसे आपको क्रेविंग होगी कि नमक चाहिए तो आप इस तरीके से इसको बना के ले सकते हो, बहुत ही अच्छा है। तो इसकी रेसिपी देख लेते हैं। अब बाकी पाइनएप्पल ऐसे लेना चाहो तो ऐसे भी ले सकते हो, लेकिन रोस्ट करके थोड़ा सा टेस्ट बढ़ जाता है। बस इसको मैंने पैन रख दिया, ग्रिल पैन में मैं कर रही हूँ, आप नॉर्मल पैन भी, भी कर सकते हो अगर आपके पास नहीं है तो। बस थोड़ा हल्का सा मैं ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ इसमें, बहुत थोड़ा सा, बगैर ऑयल के भी आप कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा इसमें डाल दोगे तो सही रहेगा। लेना चाहिए थोड़ा बहुत फैट चाहिए, फैट से ही हमें एनर्जी मिलती है, तो थोड़ा बहुत तो लेना चाहिए, एकदम बिल्कुल भी कट नहीं करना चाहिए। बस इसमें मैंने फोर स्लाइस लिए हैं, एक जन के लिए काफ़ी है, बहुत अच्छा होता है, हैवी होता है, इसको रोस्ट कर लो तो और ज़्यादा अच्छा लगता है। बस इसमें थोड़ा सा मैंने भुना हुआ जीरा, थोड़ा सा ब्लैक पेपर ऊपर से, और कोई भी आपके पास सीजनिंग है जो भी है आप इसमें डाल सकते हो, विदाउट जो नमक है, जैसे चाट मसाले वसाले में तो नमक रहता है, तो ये मेरे पास इस इटालियन हर्ब्स हैं, तो ये मैं डाल रही हूँ थोड़ा थोड़ा। इसी तरीके से दोनों तरफ लगा के जिसे डाल के स्प्रिंकल कर लीजिए, उसके बाद आप इसको दोनों तरफ से अच्छे से रोस्ट हो जाने दीजिए। ये दो से तीन मिनट में बड़े अच्छे से रोस्ट हो जाता है, तेज़ आंच पे, इसको कम आंच करने की भी ज़रूरत नहीं है, तेज़ आंच पे फटाफट से इसको रोस्ट कर लो और बहुत ही अच्छा टेस्ट करता है। ज़रूर इसको ट्राई करना, और डिनर के लिए तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। बाकी वैसे भी डाइट अगर आप ले रहे हो जैसे, तो इसमें भी आप ले सकते हो डिनर में, और लंच में भी लेना चाहो, लंच कुछ लाइट कर रहे हो तो लंच में भी ले सकते हो। हल्का सा इस पर नींबू मैं डाल रही हूँ, एक एक दो दो बूंद, ज़्यादा नहीं। वैसे पाइनएप्पल खट्टे होते हैं, लेकिन ये वाला बहुत ज़्यादा मीठा था तो इसलिए मैंने थोड़ा सा नींबू डाल दिया है। बाकी नींबू आप इसमें स्किप कर सकते हो। इसी तरह से दोनों तरफ से मैं अच्छे से इसको ग्रिल कर लूँगी, फिर इसको आप खा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो बस ये डिनर है। डिनर के एक घंटे, जैसे सोने से थोड़ी देर एक घंटे डेढ़ घंटे पहले आपको एक कप कोई भी जैसे टी ले सकते हो, येलो टी ले सकते हो, सर्दियों के लिए ज़्यादा अच्छा है। मैंने इसकी रेसिपी भी शेयर कर रखी है, जैसे सर्दी जुकाम से भी बचाती है, बाकी अच्छी भी होती है, वेट लॉस के लिए, डिटॉक्स के लिए भी अच्छी है। चलो वीडियो कैसी लगी बताना ज़रूर। मैं मिलती हूँ आप लोगों को अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।